अगर आपको मटन खाना है तो मटन पाए को खाइए। दोस्तों, mutton paya सर्दी हो या गर्मी, ऐसी बढ़िया सी लाजवाब चीज़ है कि जिसको खाने का जायका आप हर मौसम में ले सकते हैं। और मैं Chef aman आज आपको बताऊंगा कि कैसे इस मटन पाए को सही तरीके से बनाया जाता है, किस तरीके से हम मटन पाए को एकदम फाइव स्टार होटल जैसा बनाएं जिससे कि वो इतने ज़्यादा गले हुए हों और खाने में बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त हो। तो हेलो गाइस, मेरा नाम है Chef Aman bisaria। चलिए मटन पाए की रेसिपी को बनाते हैं घर पे बहुत ही आसानी से। मटन पाया जब भी आप बनाएं तो सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि हम मटन पाए को सही तरीके से पकाएं। मैंने यहाँ पे एक तिहाई कप सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है और इसे गर्म करके ठंडा कर लिया, यानी कि मैंने साड़ लिया। और इस साड़े हुए सरसों के तेल के अंदर हम चार स्लाइस करी हुई प्याज को ऐड करेंगे। हमारा सबसे पहले काम तो ये होगा कि हम सरसों के तेल के अंदर इस मटन पाए को पकाएं, लेकिन हम उसके पहले प्याज को अच्छी तरीके से भून लेंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने प्याज को अच्छी तरीके से गुलाबी किया है, कम से कम 10 मिनट के लिए एकदम हाई फ्लेम पे सरसों के तेल में पकाया है। और जैसे ही 10 मिनट होंगे हमारे यहाँ पे प्याज बिल्कुल बनके तैयार है। अब दोस्तों हम बात करते हैं मटन पाए की, जो कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और आधे से ज़्यादा लोग इस चीज़ पे बहुत ज़्यादा गलती करते हैं। तो मेरा सबसे पहली चीज़ आपको बताने के लिए ये रहेगी कि आप भुने मटन पाए का इस्तेमाल करें। जी हाँ, जहाँ से आप मटन पाए को खरीद रहे हैं उस दुकानदार को बोलिए कि हमें भून के दे, पचास रुपये ज़्यादा लेगा, लेकिन मटन पाए को भून के जो मज़ा देगा ना आपको, आपने पहले कभी नहीं लिया होगा। और हाँ, मटन पाए को भूनने के बाद उसको बढ़िया तरीके से साफ कैसे करते हैं उसकी वीडियो मैंने ऑलरेडी बना के रखी है। अगर आप यूट्यूब पे देख रहे होंगे तो आई बटन पे क्लिक कर दीजिए, फेसबुक पे देख रहे होंगे तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं। मटन पाया को 10 मिनट बढ़िया तरीके से प्याज में भूनने के बाद अब मैं इसके अंदर दो बड़े चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करूंगा और इन्हें वापस से 10 मिनट के लिए बढ़िया तरीके से मैं भूनना शुरू कर दूंगा। भुने हुए मटन पाया का इस्तेमाल करने से जो दुकानदार है वो उसकी खाल को नहीं उतारता, और जब वो खाल को नहीं उतारेगा तो वो खाने में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगेगा। सच मानिएगा दोस्तों, अगर आपने मटन खाया है बचपन से तो भाई आपने मटन पाए भी खाए होंगे, और किस तरीके से वो बनते हैं आज मैं आपको प्रॉपर तरीका बताने वाला हूं। लेकिन हाँ, मटन पाया जिस भी दुकानदार से खरीदें उसको छोड़िएगा नहीं आप। सबसे पहले तो मैंने प्याज के साथ मटन पाया को भूना 10 मिनट, उसके बाद अदरक और लहसुन के पेस्ट के साथ भूना 10 मिनट। अब मैं इसके अंदर गर्म पानी और एक चम्मच ऐड कर दूंगा नमक। जी हाँ, और आपको पानी कितना ऐड करना है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। अगर आपने इस समय पे पानी कम ऐड किया तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। जैसे कि आप वीडियो में देख ही सकते हैं, मैं दोबारा से पानी ऐड कर रहा हूँ और आपको पानी इतना ऐड करना है कि आपके पाए अच्छी तरीके से पानी में डूब जाएं, उसके साथ में थोड़ा सा और ज़्यादा पानी बच भी जाए। और इस तरीके से हम परफेक्ट तरीके से एकदम मटन पाए को गलाएंगे। जी हाँ, यही वाले तरीका हम इस्तेमाल करने वाले हैं। और हम प्रेशर कुकर का इस्तेमाल करेंगे तो फटाफट से इसका ढक्कन भी लगा देते हैं।
अब एक सीटी आपको दे देनी है बिल्कुल हाई फ्लेम पे। उसके बाद हम प्रेशर कुकर को बिल्कुल धीमी आंच पे कर देंगे और धीमी आंच पे एकदम टाइम के हिसाब से 40 मिनट आपको पकाना है। जी हाँ, ना कम ना ज़्यादा, 40 मिनट के लिए पकाइए। उसके बाद में आप प्रेशर कुकर जब खोल के देखेंगे तब यहाँ पे पाई जो है बढ़िया तरीके से गल चुके हैं। आपको लग रहा होगा कि 40 मिनट तो बहुत ही ज़्यादा है अगर हम धीमी आंच पे पकाएंगे। बिल्कुल सही बात है दोस्तों, मटन से कम से कम 15 मिनट ज़्यादा समय लगता है पाए को पकाने में और इसी चीज़ को आपको पकड़ के रखना है क्योंकि जब तक पाए अच्छी तरीके से गलेंगे नहीं तब तक आपकी ग्रेवी जो है वो बढ़िया नहीं बनेगी। तो यहाँ पे पाए बढ़िया तरीके से गल चुके हैं। तो मैं इस प्रेशर कुकर को रखता हूँ साइड में और फटाफट से एक कढ़ाई को चढ़ाता हूँ और इस पाई की बढ़िया सी हम ग्रेवी बनाते हैं। अब मैं यहाँ पे दोबारा से एक तिहाई कप सरसों के तेल का इस्तेमाल कर रहा हूँ, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप सरसों के तेल में बनाएं, आप चाहें तो रिफाइंड तेल में भी बना सकते हैं, सनफ्लावर तेल में भी बना सकते हैं या चाहे तो देसी घी में भी बना सकते हैं। सरसों के तेल को साड़ लेने के बाद मैंने यहाँ पे चार तेज़ पत्ता, एक छोटी जावित्री, एक बड़ा चम्मच ज़ीरा, चार से पाँच मैंने हरी वाली इलायची का इस्तेमाल किया है, एक चम्मच काली मिर्च और आधी चम्मच लौंग। इसके अलावा आपको कुछ नहीं लेना। इन खड़े मसालों को बढ़िया तरीके से हम सरसों के तेल में चटकाएंगे और बढ़िया तरीके से दोस्तों इसे पका लेंगे। और हाँ, मसालों को पकाने के बाद आपको फटाफट से यहाँ पे प्याज को ऐड कर देना है। जी हाँ, मैंने दोबारा से प्याज का इस्तेमाल किया, लेकिन इस बार प्याज आपकी बारीक चॉप होनी चाहिए। और दोस्तों बिल्कुल ज़्यादा प्याज का इस्तेमाल नहीं करेंगे, इस बार हम सिर्फ दो प्याज का इस्तेमाल करेंगे। जी हाँ, यहाँ पे मैंने सिर्फ आठ पाए का इस्तेमाल किया, यानी कि दो जोड़ों का इस्तेमाल किया है, अगर आपको समझ में आए तो। उसी के साथ में प्याज को मैंने बढ़िया तरीके से पाँच से छः मिनट अच्छी तरीके से भूना है और उसके बाद मैं यहाँ पे फटाफट से इसको फैला दूंगा और इसके अंदर मैं ऐड कर दूंगा मटन के पके हुए पाए को बिना पानी के। आपको मटन पाए की रेसिपी दोस्तों बहुत लोग सिखाएंगे, लेकिन यकीन मानिए मैं एक शेफ़ हूं और मैं आपको एकदम सही तरीका बताऊंगा। इन पके हुए पाए की हम इतनी बढ़िया तरीके से भुनाई करेंगे प्याज के साथ में, कम से कम पाँच मिनट एकदम हाई फ्लेम पे, कि पाए बढ़िया तरीके से चमक में आ जाए। और जैसे ये चमक में आ जाएंगे उसके बाद पाँच मिनट के लिए हम अदरक और लहसुन के साथ पकाएंगे। लेकिन मैंने अदरक और लहसुन कितना लिया, देखिए मैंने पहले दो चम्मच लिया था और अभी भी यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच का ही इस्तेमाल किया है।
और अदरक और लहसुन के पेस्ट के साथ हम पाए को बढ़िया तरीके से भूनेंगे लगभग पाँच मिनट के लिए, जिससे अदरक और लहसुन के पेस्ट का कच्चापन खत्म हो जाए, पाए के अंदर बढ़िया सी चमक आ जाए, जैसे कि आप वीडियो में देख ही सकते हैं। और जब पाए के अंदर बढ़िया सी चमक आएगी तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इसके अंदर ऐड करेंगे पाए की यखनी को। जी हाँ, हमने यहाँ पे पाए की यखनी को अलग से निकाल के रखा है और इस पाए की यखनी को हम ऐड कर देते हैं पाए के अंदर। देख सकते हैं आप कितनी गाढ़ी यखनी हो गई है। इसको बढ़िया तरीके से आप फटाफट से मिक्स कर दीजिए। और जैसे ही आप यखनी को मिक्स कर दें और एक फटाफट से उबाल आ जाए, क्योंकि यखनी भी गर्म होगी, तब हम इसके अंदर ऐड करेंगे कुछ पाउडर वाले मसाले। जैसे कि हर बार होता है, एक चम्मच सिलवट्टा मसाला, साथ में एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच देगी मिर्च और एक चम्मच कश्मीरी मिर्च। सिलवट्टा मसाला तो हमें ऐड करना ही है, जिससे कि स्वाद तो बिल्कुल भरपूर आए। और अगर आपके पास सिलवट्टा मसाला नहीं है तो घर के बना हुआ गरम मसाले का इस्तेमाल कीजिएगा, वो भी सिलवट्टे पे पिसा हुआ, उससे स्वाद जो आएगा पाए में बहुत ही बढ़िया आएगा। बढ़िया तरीके से हम इन पाए को मिक्स करेंगे और ये देखने में तो अभी से बहुत ही बढ़िया चटपटे से लग रहे हैं, लेकिन हमें अभी इनको और थोड़ा सा पकाना है। तो देखिए मैंने क्या किया, इसको बढ़िया तरीके से पकाया और अब आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा खूबसूरत से लग रहे हैं, बढ़िया से भुने हुए लग रहे हैं। थोड़ा सा हम नमक ऐड करेंगे जिससे कि स्वाद बिल्कुल बराबर आए और थोड़ी थोड़ी यखनी ऐड करते रहेंगे। आप बाजू में देख सकते हैं मैंने यखनी को रख रखा है, आपको जितनी यखनी ऐड करनी है आप उतनी ऐड कर सकते हैं। और यखनी ऐड करने के बाद आप इनको बढ़िया तरीके से एक बार मिला ज़रूर लीजिएगा। अच्छी तरीके से मिलाने के बाद मैंने इसको ढक दिया और एकदम धीमी आंच पे इसे पकाया। और धीमी आंच पे 10 मिनट पकाने के बाद मैंने गैस को बंद कर दिया और 5 मिनट इंतज़ार किया और यहाँ पे mutton paya बिल्कुल बन के तैयार है। इन ज़बरदस्त और लजीज मटन पाए के ऊपर हम थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे, क्योंकि भाई मैं तो भोपाली हूँ और मैं थोड़ा सा हरा धनिया तो ऐड करता ही करता हूँ। उसी के साथ में हम इन्हें बढ़िया तरीके से अगर देखें तो देखिए पाए की जो हड्डियाँ हैं उनने गोश्त को छोड़ना शुरू कर दिया। उसी के साथ में जो इनकी यखनी है वो भी बढ़िया तरीके से गाढ़ी हो चुकी है। और ये थोड़ा सा मैंने भुना स्टाइल रखा है दोस्तों, बिल्कुल आपके ऊपर है। अगर आप इसे पतला करना चाहते हैं तो यखनी बाजू में रखिए, आप बिल्कुल ऐड कर दीजिए, लेकिन मुझे तो इस तरीके से भुना वाला खाना ज़्यादा पसंद है। तो जब मटन के पाए बिल्कुल बन के तैयार हो चुके हैं तो हम फटाफट से इनको एक कढ़ाई के ऊपर निकाल लेते हैं और देख सकते हैं आप किस तरीके से मसाला इन पे ज़बरदस्त तरीके से लिपटा हुआ है। और यही दोस्तों खासियत है हमारे मटन के पाए की। अगर आप इसको एक बार बनाएं घर पे तो मेरे को ज़रूर याद कीजिएगा। और कैसी लगी आपको वीडियो मेरे को बताइएगा ज़रूर कमेंट सेक्शन में। यूट्यूब पे देख रहे हो, फेसबुक पे देख रहे हो, इंस्टाग्राम पे देख रहे हो, मेरे को हर जगह ज्वाइन कर लीजिए। Chef Aman bisaria नाम है मेरा, मैं आपके लिए ऐसी बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ लेके आता हूँ। तो मेरे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब बटन, फॉलो बटन को ज़रूर दबाएं और हम फिर मिलते हैं नई नई और बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।